तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 627, इसमें क्या दिया है कि एक ट्रायंगल है ए बी सी, तो अपने पास ये ट्रायंगल हो गया ए बी सी और इसमें ए डी जो है वह एंगल ए का बाइसेक्टर है, ए क्या कर दिया, ए डी जो है एंगल ए का बाइसेक्टर है, ए सी का वैल्यू दिया है 21, बी सी का वैल्यू दिया है 12 एंड बी डी का वैल्यू दिया है 2। हमें निकालना क्या है, अच्छा 2 सेंटीमीटर लेस देन डी सी, तो ए अगर x है तो ए एक्स माइनस टू हो गया। हमें निकालना क्या है, ए बी का वैल्यू क्या है, तो देख लीजिए भाई x plus x minus two का वैल्यू 12 दिया है, तो x का वैल्यू कितना हो जाएगा 7, है ना, x माइनस टू पाँच हो गया और x हो गया 7। तो जो निकालना है वो तो एंगल bisector थ्योरम से निकल जाएगा। एंगल bisector थ्योरम क्या बोलता है कि अगर ए डी एंगल bisector है, this is in fact angle bisector, right, अगर एंगल bisector है तो ये ऑपोजिट साइड को एडजेसेंट साइड के रेशियो में डिवाइड करेगा, मतलब कि ए बी और ए सी का जो रेशियो है वो होगा B D and D C के रेशियो के बराबर। तो ए बी तो ए बी है, ए सी का मतलब 21 एंड बी डी हो गया 5, ए हो गया 7 दिया 21 पच्चीस 15, तो ए बी का वैल्यू हो गया है 15 सेंटीमीटर। सही आंसर है बी। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में हमने कौन सा लॉजिक यूज किया है, एंगल bisector थ्योरम को, और ये याद रखना है, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो।